लिली बहुत फुच्सूरत है मैं एक गिन उससे शादी करूँगा पर पहले मुझे स्नाथ चाहिए ओ, तो तुम यहाँ हो हाई माम, अब कैसी हो? जेरेट, तुम्हारी दाथ कितने गंदी है ओ, मेरे पास एक टूद ब्रश है तुम्हें इस साफ करना चाहिए शलो, नहीं अब मैं क्या करूँ? समझ गए जलती से ओनलाइन देख लेती हूँ ज़र यह देखो यह लिली है और वो अपने दाथ ब्रश कर रही है वाउ, मैं भी अपने दाथ ब्रश करना चाहता हूँ अगर लिली कर सकते हैं तुम मैं भी करूँगा ओ, मिंठी मुझे डंस करना है यह मज़ेदार है उसाइटेड हो, तुम इसका काफी समय से इंतजार कर रही थी हम बहुत सारे शाक्स देखेंगे चलो, चली तुम गॉगल्स तो लाई हूँ ना? बंध है? यह मैं कैसे बूल गई? हम किसी और दिन आएंगे हनी ओ, ऐसे समय में बहुत बुरा लगता है पर लाईफ में ऐसा होता रहता है हम क्या ही कर सकते हैं? जड़ा मुझे दिखाओ अगर मैं ऐसे यहाँ पर लगाउंगी तो यह काफी बिलचस्प चीज़ बन सकती है वाँ! यह पर हमारा खुद का बनाया हुआ ओक्टबस है मुझे बहुत पसंद आया और यह पानी के अंदर सुमेंग कर आए देखो इमाजिनेशन कमाल की चीज़ है और मॉम्स भी मैं इसे पॉप करने से रुकी नहीं पा रही कितनी प्यारी है जरा इसकी हाथ तो देखो कितना तेज़ चलाती है पास्ता कौन खाना चाहेगा? यह करकर कर तुम ठक गए होगी ना? बाल अपिचेट तुम बहुत बिज़ी हो या फिर तुमें कुछ और दिल्चस चाहिए इसे देखकर खानी का मन कर रहा है? नो ठैंक्स कितना चुन-चुन कर खाती है इस कहल तो मेरे साम नहीं था मैं समझ कई सबसे पहले हमें गर्मा-गर्म पानी चाहिए और फिर इसमें थोड़ा कलर डालेंगे और अब बारी है पास्ता की यह अंदर जाएगा दोस्तो जब यह थोड़ा सॉप्ट हो जाए तो टॉंग से इसे बाहर निकाल ले देखो कितनी मज़ीदार रंग है लंच तयार है तो यह तुम्हारी स्पीड है यह पॉपट नूडल्स लग रहे है मुझे भूख लगने लगी आप सबसे अच्छी मॉम हो जब तुम ऐसा कहते हूँ मुझे तुम पर प्यार होता है मुझे कलरिंग बहुत पसंद है मॉम मैंने कार बिनाई अब मुझे और पेपर चाहिए ओ ठीक है हनी ये लो मैं एक पपल सन बनाऊंगा मुझे और पेपर चाहिए मॉम इत्ती जादी कर लिया हाँ लो ओ-ओ पेपर तो खतम हो गया माफ करना हनी और रॉइंग पेपर नहीं है ओ नहीं रो मर कोई बात नहीं मुझे पता है क्या करना है मुझे एक आड़बोर्ट का पीप चाहिए अब एक ड्रॉइंग बनाएंगे आज के उप में मुझ पर ही गया है जी हाँ ड्रॉइंग बन चुकी है अब हम इसे पाकेजिंग टेप से लेमिनेट करेंगे हो गया अच्छे साथ में जोटे है हानी देखो मेरे पास क्या है तुम्हें इस टर्टॉल को कलर करना है देखो इस तरहां और तुम जितनी बार चाहो उतनी बार इसको कलर कर सकते हो बढ़िया है ना मुझे दू, मुझे दू मैं इस होर्षी को कलर करूँगा आज आए डादी ये ओ, मेरी प्यारी प्रेंसेस स्कूल में तुमारा दिन कैसे रहा हो, मैं काम खतब कर लो, तब तक तुम बैठ जाओ बस हो ही गया ज़्यादे देने थजार ने करना होगा मैं बोर हो रही हूँ बस हो ही गया ओ, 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 नहीं, वो कहां चले गई फिया चलो निकलो यहां से अब अच्छी बच्ची बनकर यहीं बैठ जाओ ये बच्चे बिना बहुत काम है रुको, ये क्या है ओ, नहीं, रुको, रुको ये मेरा काम है, यहीं रुक जाओ पर मैं बोर हो रही हूँ छीक है ये कैसा है, तुम मेरे फोन से खेलना चाहोगी ये, स्क्रिन टाइब उसमें बाटरी नहीं है ओ, नहीं, शार्जिंग काट टूट गई अब मैं क्या करूँ इस फोन केस के साथ कुछ हो सकता है जी हाँ, मैं नापकेन इस्तिमाल कर सकता हूँ अब इस प्लास्टिक पर ग्लू लगा देंगे इतना गाफी होगा प्लाट आरंसे इसे बन कर देते हैं और मैं इसे केस पर लगा दूँगा और ये ग्लिटर फ्रेम लगा देंगे बढ़िया, अब वो इससे खेल सकती है हाँ, उसे बहुत पसंद आएगा ये लो बाह, इसमें तो पिंक फ्लावर्स है बढ़ बजा आ रहा है डाड़ी देखो, तमने देखा उसने क्या किया बेवकूफ है हनी, जड़ा मुझे भी थोड़ी आईस्क्रीम दे दो तम अकेली ही सारी खा रही हो ठीक है, बस एक चम्मच, ठीक है शुक्रिया मैं अभी आती हूँ डाड़ी हे, ये काफी अच्छी है हाँ, आप फिल्म देख लेते हैं शायद नहीं मैंने उसे कहा था, मैं एक ही लूँगा एक और बाइट ले लेता हूँ ये मुवी बहुत अच्छी है बस एक चम्मच और पक्का प्रोमिस ये हुई ना बात हाँ, हो नहीं ये कहां गई, मैंने क्या कर दिया मैं कह दूँगा कि ये डॉग ने खाली रुको, हमारे पास तो डॉग है ही नहीं मैंने सुचा, फ्लभी भी मुवी देख लेगा मैं ये आइस्क्रीम पकरने के लिए शिक्रिया डाइट अपनी सारी खाली क्योंकि वाइस्क्रीम बहुत टेस्टी थी बहुत हुआ, मैं याजे जा रही हूँ ठीक है, बाई स्वीट हाग, मैं तुम्हारी मा से क्या कहूँगा नहीं मुझे आइस्क्रीम के जगा कुछ डालना होगा जल्दी, हम्, क्या रिट जूस मैं तो जीनियस हूँ थोड़ा सा जूस ग्लास में डाली उपर थोड़ा फॉयल लगाए इसे नीचे की तरह अच्छी सी दबादे अब इस बेग पॉप्सिकल्स टेक लगाए इसे फ्रीजर में रखे और सेट होने का इंदुजार करें ये हो गया हेई डादी, ओ, पॉप्सिकल्स मैंने एक हास तुम्हारे लिए बनाई है मेरे लिए? वाउ, स्वादिश यामी मैं खुश हो तुम्हे पसंदाए फिह, बाल-बाल बचे वी, ध्यान से हाई डाडी हलो स्वीठार, ये लोग तुम्हारी कैंडी वाउ, थैंक यू मुझे भी चूस चाहिए गुड गल ये क्या? सब ठीक है हुपसी, सॉरी डालिंग वो मेरा फेवरेट प्रक था मैं जानता हूँ ओ, डाली इसे ठीक कर देंगे पर मुझे एक कार्टन चाहिए जूस कार्टन के धकन को हटा दे अब धकन के अंदर एक बुटन स्कीवर डाले अब स्कीवर के उपर एक स्ट्रॉड डाल दे और इसके दूसरे कोने पर एक और धकन लगाए ताकि ये वील्स लगे अब जूस कार्टन ले और इसके उपर ग्लू लगाए हमेबस कार्टन पर एक पत्ली से लाएं चाहिए जब ये हो जाए तो इसके उपर वील्स लगादे कार्टन के नीचे भी एक और वील्स का सेट लगाए अब एक बलून ले और इसके अंदर स्क्रॉड डाले रबर बैंड से इसे सिक्योर कर दे और अब इसे जूस कार्टन से लगा दे देखो मेरे पास क्या है ये क्या है? मैंने सुचा क्यों ना एक वेस हो जाए? मैं दिखाता हूँ, तम ये वाला ले लो अगर हम इन बलून्स को पुलाएंगे तो ये कार्टन्स चलेंगे तयार हो तो चलो मैं जीत रही हूँ, ठांक्स दाड़ी चोपलेट स्प्रेड गुड मॉर्निंग, अच्छे से सोए ये पका चोपलेटी है ना, कुछ और तो नहीं बहुत तेस्टी है थोड़ा सा और लगाना चाहिए, लो अरी नहीं, ये सब तो मैं किसने सिखाया और रुको, मैंने खेर, मुझे इससे साफ करना होगा इस जार में तो कुछ और है एक केला या, कम से कम वो फ्रोट खा रहा है देखते हैं, इसमें और क्या है सोडा ये हो कैसे सकता है ठीक है लड़के, हमें इसका कुछ करना होगा चश्मा उतारो मामी, मैं पिछले हकते ही ना आया था कोई बहानी नहीं इससे साफ करना ही होगा मामी, मुझे सोडा चाहिए पानी नहीं, इसका टेस्ट गंदा है रोना बन करो इस सोप्टे स्पेंसर से मुझे रिक आइडिया आया चलो मुशाफ करो हम खाना खाएंगे रुको, तुम और गंद बचा रहे हो ये ट्राइ करो स्कोर्टी चॉकलेट? वाउ ये लो, इस चॉकलेट से कोई गरबर नहीं होगी हम इसे फैलाएंगे मुझे दो, मुझे दो, मुझे दो यमी, यमी, और मुझे ऐसे ही पसंद है मुझे दोना जाता हूँ मैं और दकी जा रहे है वापिस आओ कास्टम और पाते डकी अपने आपको बचाओ दकी आउच, मेरा पैर हर जगा लेगोज है मैं बस सफाई करती रह जाती हूँ रुको एक बोल ले और उसमें जेली सोप डाले बस जरा सी काफी है अब सोप और डाय को साथ में मिला दे धान रहे हैं यह अच्छे से मिक्स हो जाए जब यह हो जाए तो सोप को लेगो ब्लॉक में डाले बस इसे गिरा ना दे इसे पूरा उपर तक भरे और दूसरी साइट भी ऐसा ही करे अब इसे सेट होने दे इसे उर्टा करें और सोप निकाल ले एकदम मजीदार रिंगी सोप तुम्हें कैसा लगा? लेगो सोप मजी दो जी हाँ, चलो इसके साथ अच्छे से केलो वाव, इसमें तो अलग अलग कलास है येलो अलग क्राई करो ये तो मजीदार है बस मुझे अब सोना है और कल मेरा क्रेकर है मैं बहुत एक्साइटी रूँ में रोकी नहीं पा रही बहुत बुरी नींदाई मुझे अच्छा नहीं लग रहा अच्छा सब दर्दो रहा है हलाँ, स्लेपी है मुझे अच्छा नहीं लग रहा लाँ मुझे दिखाओ तुम्हें फीवर तो नहीं है जरा इसे लगाओ कब से रपकामा आएगा अपना मूझ खोलो यक तुम्हें आराम करना चाहिए पर थीटर मैं बिस नहीं कर सकती मैं कब से उसके इंतिसार कर रही हूँ मुझे माफ कर दो डालिंग पर तुम बीमार हो एक मिनिट रुको मैं जानती हूँ तो खुश कैसे होगी एक सीरिल बॉक्स लें और इसमें से स्वेर काटें इस तहां बॉक्स को रखें और इसके उपर एदेशिव पेपर का स्ट्रिप लगाएं एदेशिव पेपर के अलग-अलग कलर्स लगाते जाएं दो अलग-अलग कलर्स से से ढखें अब सेजर से बीच से पेपर हटा दिं अब दो टिशू पेपर लें और उने फोल्ड करें वेफुल इसकर हाँ अब टेशु पेपर को बॉक्स के अंदर रख दे उपर और नीचे दो स्लेट्स बनाएं अब इसके बीच पे पॉक्सिकल डाल दे आखिरकार कार्ट पर कारेक्टर्स बनाएं और उनिक पॉक्सिकल चिक्स पर चिपका दे तम शोग के लिए तैयार हो वाह यह तो बढ़िया है थेटर खुद ही तमारे पास आ गया हमें परफार्मेंस कैसे लगी बहुत अच्छी अच्छ बहुत गंदा था बस यह पहले नहीं हम साथ में बीमार हो जाएंगे बहुत बढ़िया मैं खेलना चाहता हूँ आराम से लो यह ले लो मुझे यह पसंद नहीं है मैंने कहां बस भी करो रोको इस रोबोट से खेल लो मुझे यह चाहिए मसे करो कितना कूल है अब मैं नेल्स कर सकती हूँ यह बोरिंग है मेरे साथ खेलो यह साथ क्यूं क्ये जा रहा है समझ गए मैं यह क्रिस्प पाफ से इस्तमाल कर सकती हूँ इस पाफ को पानी में डुबोर और फिर साथ में जोड़ दो जैसे हम ब्लॉक्स बना रही हूँ मुझे बिल्डिंग ब्लॉक्स पसंद है मैं यह बोल ले जा रहा हूँ शुक्र है अब वो थोड़ी देर बिज़ी रहेगा यह हुई ना बात शान्ती यह क्या है बुदू बन गई मैं यह लेना चाहूँगी अच्ची चॉइस है ये लू ये लू बैटी चली हनी यमी जरुर को सुईटी मुझे उठाना होगा हलो तुमसे बात करकर बहुत अच्छा लगा मामी अच्छा ऐसा क्या मुझे विश्वास नहीं हो रहा ठीक है बैटी मेरे लॉली पाप मुझे इसे उठाना होगा घंदी हो गई मेरे बलून का अच्छा लगा नहीं वापस आओ मुझे माफ कर दो बलून ऐसे बुरी चीजा अच्छे लुगों के साथी क्यों होती है बैटी क्या हुआ है मैं बाद में कॉल करती हूँ कोई बात नहीं हनी मॉमी सब ठीक कर देगी यह अमर्जिंसी है आपके साथ काम करकर अच्छा लगा मुझे पॉलिज में रहना चाहिए था मैंने यह चाहती है तो पा रहा हो इस लॉली पप के साथ रिविन को बाद देगी इतना काफी है लेलो पैटी वाँ थेंक्स माम देखो अब मेरा बिलून और नहीं रहा यह अच्छा हुआ हनी मैं बहुत खुश हूँ मामी मामी सभार लेंगी यह काफी अलग था चलो यहाँ देखते हैं यह कहाँ चले गए ए भगवान ए नाइफ्स को तो देखो यह मेरे घर में नहीं हो सकते अगर मेरी एंजल यहाँ तक पहुँच कई तो क्या होगा वो एन योटेंसल से खुद को नुकसान पहुँचा सकती है नहीं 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 मैंने यहाँ बिल्कुल नहीं रख सकती मुझे इन्हें किसी ऐसी जगा पर रखना होगा जहाँ उसका हाथ ना जाए यह काफी बहतर है अब वो सुरक्षित रहेगी ठेक है मैं उसके यहाँ से थोड़े खिलोने उठा देती हूँ एक सिकिंड रुको इस टेबल का यह कोना तो बहुत शार्प है इकोनों को अच्छे से सिक्योर कर लिया है अब यह बलकुल भी शाप नहीं है वो यहाँ बलकुल सेफ रहेगी दर्वाजा बंद करना नहीं भूल सकते रखो आउटलेट्स घर के आउटलेट्स नहीं वो क्या कर रही है उसे चोट लग जाएगी नहीं नहीं मेरी वे भी नहीं अभी क्या भी रुक जाओ तुम आउटलेट्स में अपना हाथ कभी नहीं दोगी आपने आपको देखो तुम बहुत गंदगी फैलाती हो लाओ मैं तुम्हें साफ कर दू आप मैं तुम्हारा क्या करूँ हेई एक सेकेंड रुको इन वाइप्स का धकन मेरे काम आ सकता है हाँ ये जरूर काम आएगा मुझे बस थोड़ी से अल्टरेशन्स करनी है ये देखो मैं इस धकन को उतार सकती हूँ और इसे आउटलेट के ऊपर चिपका दूँगी अब ये वाल कवर बन गया है इससे उसके उंगलियां सौकेट से दूर रहेंगी ठीक है अच्छे से रहना मॉमी जा रही है एक सेकेंड रुको आरम मैं कभी घर से बाहर नहीं जा सकती आलस में गाड़ी साफ करना फिर आज गर्मी है हलो मैं पेट अंदर कर लेता हूँ मैं वहाँ जाना चाहिए जिले उसे देखो और मेरी हैर फ्लिप देखो है लेडिज ये कितना फ़नी है है न ख्लास से वो मेरे साथ हस रही है नहीं हर बार के तरह हैर मैं काम ही कर लेता हूँ इसे साफ करना होगा शमक रही है मैंने अच्छा काम किया ये हुई ना बात मैं स्कूल के लिए तयार हूँ डाडी चलो बैठो हनी हाँ चलो चले डाडी मैं म्यूजिक लगा देता हूँ मुझे गाना पसंद है अरे नहीं ये तुम क्या कर रही हो उपस सॉरी मैंने अभी ये साफ की थी पर मैं थोड़ा से तो डांस कर सकती हूँ मैंने अभी क्या कहा कोई बात नहीं गहरी सांस लो योगर प्लास के बात लाग करो रुको मेरे पास एक आइडिया है इस टी शिट से सब ठीक हो जाएगा मैं इसे हेड ब्रेस पर लगा देता हूँ और पूरे सेट पर नेज़ तक खीछ देंगे अब तुम डांस कर सकती हो हने ठांक्स दाड़ी ला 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 चलो चले येई ये मेरा फेवरिट पॉपिट है मुझे बाटरफ्लाइस बहुत पसंद है हे भगवान मेरे छोटी सी प्यारी सी एंजो ओ हाई मैंने तुम्हें कप से नहीं देखा तुम कैसे हो चलो वॉक पर चले या तुम चल रही हो क्या तुम्हें लगता है कि हम पूरी दुनिया घूम सकते है देखो डॉली एक पूल मुझे तैरना बहुत पसंद है वाउ तुम्हें प्यास लगी है तुम्हें पानी पीना चाहिए ये लू अब कैसा लग रहा है ओ रही वो कहां चले गई ओ वो वहाँ पर है मुझे अकीन नहीं हो रहा पिछली बाल के मुकाबले अब ये बड़ी हो गई है टॉली ये अच्छा मजाग नहीं है ओ वो देखो वहाँ पर एक बॉल है ओ ये बॉल अच्छी भी है मुझे पसंद आई ये रेड और ब्लू है हेई वापिसाओ बॉल कहीं मत जाओ मुझे तुम्हारे साथ खेलना है वो बॉल देखो ये पेड कितना लंबा है ये तो बहुत बहुत उचा है ये सबसे बढ़िया पेड है पेड पेड मैं तुम्हें हिला सकती हूँ एहे मजाग कर रही थी मुझे ये बुक बहुत पसंद है हाँ रखो वो कहा चली गए वो कहा है नहीं नहीं वो गुम गए वो यहाँ कही भी नहीं है ये रही उसकी डॉली पर वो तो इसे हर जगा लेकर जाती है वो कहा है excuse me हलो क्या आपने इस छोटी बच्चे को यहाँ कहीं देखा है वो ऐसी देखती है हमें माप कर दीजिये हमने तो इसे यहाँ बल्कुल भी नहीं देखा वो कहा जा सकती है मेरा फोन हलो हाँ हे बगवान बहुत बहुत शक्रिया वो कहा पर है मेरी एंजल मेरी डालेंड मामी तुम्हें हर जगा ढूँड रही थी हाई मामी इसे वापस लाने के लिए आपको बहुत बहुत शक्रिया आपने मुझे कॉल कैसे किया इसके हाथ में यह ब्रेसलेट था मैंने इस नमबर पर कॉल कर लिया हे भगवान मैं भूल गई थी कि यह ब्रेसलेट मैंने बनाया है मैंने फिशिंग लाइन और थोड़े बीट्स लिये इसे सुन्दर बनाने के लिए हाथ लेकिन मेरा फोन नमबर भी आखिरकार उसका नाम भी खेर एनी को मेरे पांस लाने के लिए आपका बहुत-बहुत शक्रिया अब अपने हीरो को गड़ बाई बोल दो एनी मेरा ब्रेकफ़स्ट तयार है हे माम ओ मॉर्निंग स्वीटी मैं तुम्हारा मन पसंद सेरियल बना देती हूँ इस उमर में तुम्हें यही चाहिए होता है दूट कैसे बूल सकते हैं लो खाना शुरू करो सेरियल या क्या फर्क पड़ता है हमारे पास और क्या है ओ एक फ्रूट का बॉल ये चलेगा ये खालो चोकलेट सेच मेर के मुझे दू अब फ्रूट खाओ ये बक्वास है, इसके बजाए में चोकलेट खाऊंगा और अपना चेहरा साफ करो गमी वाम्स कैसे? कहां से? जो भी है, ये मुझे दो ठीक है ये सीधा कच्वे में जाएगा मैंने उसके लिए कितनी कोशिश है की ये क्या है? ओ, इससे मुझे एक आइडिया आया फ्रूट फ्यूरे से एक मोल्ट को भरे अलग-अलग फ्रूट्स ले जैसे आपल्स और स्प्राबेरीज जब मोल्ट भर जाए तो इसमें पॉप्सिकल स्टिक्स डाले सेट होने के लिए फ्रीजर में रख दे उस मॉल्ट से निकालकर इससे बड़े मोल्ट में रख दे अब इनके उपर दूद डाल दे अच्छे से भर दे अब इने वापस फ्रीजर में डाल दे अब इस पॉप्सिकल को चोकलेट में डुबोए अब इस पर स्प्रिंकल्स डाल दे अब ये नाश्टा काफी हेल्डी पॉप्सिकल्स का होगा तुम सीरियल या फ्रूट्स तो खाओगे नहीं तो ये क्यों नहीं ट्राइ करते सच में? हाँ, लाजवाब ये नाश्टा सबसे अच्छा है शक्रिया मॉम हटो यहां से तुमारे उपर थोड़ा रेपलेंग स्प्रे कर दो नहीं, ये गंदा है तुम कहा जा रहे हो अरे यार, मैंने कितनी कोशिश की ने ने, अब मुझे नहीं पकर सकती ये क्या दिखाने के लिए सही जगा है कितनी दिल्चस्ट किताब है ना गुई है ओ, नहीं चाओ यहां से, मॉमी मुझे शूर तो ये ले आम क्या आवास थी नहीं, मेरा वहम होगा चाओ ये लो अब वो गुसे में है मेरी मदद करो मॉमी मुझे मच्छरों ने काट लिया वो बहुत बुरे है कोई बाइक नहीं हानी मैं जानती हूँ क्या करना है तो मैं बस इसके ग्राफ्स जाहिए इसे में रिस्ट बैंच पर लगा दोती हूँ इससे मच्छर दूर ही रहेंगे अब ये तुम्हें तंग नहीं करेंगे अब मुझे केस करूँ मैं मच्छों के साथी बैठ जाता हूँ मैं वापस आ गया और इस बार मैं चोड़ोंगा नहीं ये लो हलो प्लास आज मैं जाहूँगी कि तुम सन बनाओ जी मिल्प मैं इंतिजार नहीं कर सकती क्या ओ नहीं मैं क्लास में गलत केस लिए आई अरे यार ये तो बस मेरे माकर्स है मैं फिर भी सिरकल तो बना ही सकती हूँ पक्वास सिरकल तुमे लगए तुम ऐसे सिरकल बना पाओगी तुम कितने बुद्धू हो अब आएंगे मेरे स्पेशल टूल्स मेरी खास कांपस और मेरी फीबरेट पेंसिल एक परफेक्ट माच अब ये देखो देखा परफेक्ट सरकल वो, क्या बात है मैं ले सकती हूँ ये, ये तो बेलकुल ही हाँ, ये तो गलत है मैं भी एक परफेक्ट सरकल बनाना चाहती हूँ मैं क्या करूँ अगर मैं इसके साथ थोड़ा ये इस्तमाल करूँ और थोड़ा सा वो भी ये, मैं समच गई मेरा हाथ, मेरा हाथ मेरा कामपिस होगा जीनियस अपना हाथ पेपर पर रखूँगी और पेन पर रूँगी अब मैं बर पेपर को भुमाऊंगी और हाथ बलकुल सीधा रखूँगी बिल्कुल इसी तरहाँ ये काम कर गया हाँ, एक पो पिक्ट सरको हाँ, अब बस सेन के फाइनल पार्च मिनाने है ताइम खतम होने वाला है बस थोड़ी लाइन्स यहाँ और यहाँ, ताइम खतम हुआ चलो अपने परच्चस दिखाओ क्लास येस माँ, तरा बिल्कुल आपकी तरहाँ में पुरा हो गया दोनों अच्छी है, पर हमारे पास एक विनर है, और वो है मांदी ये कुम भी कैसे ये, थांक यू मेल ये मेरा है, तुम पागल तो नहीं हो मेरा के सबसे अच्छा है मेरा, नहीं मेरा मेरा, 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 मेरा हेई गाइस, मुझे यहाँ बैठना है हाँ, मैं अपना सामान निकाल लेती हूँ तुम अभी भी बहस कर रहे हो जरा इसे दीखो, ये प्यारा है न बिल्कल नहीं, ये सबसे अच्छा है मेरा केस तो काफी प्लेन है ओ, इस पॉपिट केस से मुझे एक आइडिया आया मुझे बस थोड़ा पेंट और ये केस चाहिए पॉपिट का एक सेक्षिन पेंट से भरे बिल्कल इसी तर हाँ हर सेक्षिन के लिए अलग-अलग पेंट इस्तिमाल करें जब भी हो जाए, तो अपना फोन केस में लगाए जब तक पेंट सूप नहीं जाता, तब तक इंतजार करेंगे और फिर केस को निकाल लेंगे वाह, कितने अच्छे से काम किया जब आइससे देखो वाह, इन रंगों को तु देखो नेरे फोन पर भी कर दो, प्लीज नहीं, इस पर करो, मैं तुमारा होमबग करूँगा मैं कर दूँगा अह, क्या दिन था कितना ही बुरा होगा एक F? ओ, नहीं, मॉम बहुत बुस्सा होगी तुम्हें टेस्ट में पास होना ही होगा वरना तुम पहले ही मैट्स, इंग्लिश और म्यूजिक में फेल हो एक वाल में भी फेल होए तो तुम गए में इस चारता ही नहीं इसे ठीक करने का कोई तो रास्ता होगा नहीं, यह नहीं चलेगा एह एजर काम आएगा मैं इस F को हटा देता हूँ यह काम नहीं किया हाँ, एक रेड मारकर अच्छा नहीं हुआ एक मिनट कुको इसने तो मारकर कोई रेस किया यह अच्छी से काम करेगा हाहा बस थोड़ा सा ये इसके उपर चले शिरू करें इरेस करते हैं मैं बलकुल इसे यहाँ से हटाऊंगा एक तब जादू की तरह एफ गाइब होगा और अब पाइनल टाच परफेक्ट हाई मॉम हालो डियर तुम्हार टेस्क पेपर जरा मैं देखू तो तो आप क्या कहती हूँ मॉम मेरा बच्चा कितना समझधार है मुझे तुम पढ़कर